Hello guys, welcome back to my channel. तो आज और एक नया वीडियो लेके आ गए हैं आप लोग के लिए। अभी जो है हम लोग आए हैं रेलवे जेट्टी में, और रेलवे जेट्टी में आज बहुत ही बड़ा एक jahaj जो है यहाँ आए हैं। jahaj का नाम है Sindhu Jahaj. ये jahaj जो है मेनलैंड में चलता था, फिर थोड़ा दिन के लिए लिटिल Andaman में भी चला है। तो मैं आते ही इतना बड़ा jahaj देख के मुझे बहुत ही खुशी लगा और मेरा विश्वास है कि आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगेगा। तो कभी भी मौका मिले तो इस jahaj में सफ़र करने का कोशिश कीजिए। इस jahaj में जो है हर एक तरह का फैसिलिटीज़ अंदर अंदर में दिया हुआ है। आप लोगों को आ, कभी भी पोर्ट ब्लेयर जाना है, पोर्ट ब्लेयर से आना है, मौका मिले तो शेड्यूल का हिसाब से अगर आपको आप लोगों का लक अच्छा है तो ये jahaj अगर मिलता होने से ज़रूर इस jahaj में चढ़िए और मज़ा लीजिए। चलिए आगे आगे देखते हैं वीडियो। ये jahaj का खबर जो है मेरे एक भैया ने मुझे दिया, बोला कि आज डिगलीपुर में आ, बहुत बड़ा jahaj आया, जो jahaj का नाम है सिंधु। अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो आ जाइए। जब भैया ने खबर किया तो मैं मेरा फैमिली को सबको लेके निकल गए jahaj को देखने के लिए। और जब jahaj देखने के लिए पहुंचा जेट्टी में, दूर से जब jahaj दिखाई दिया तो आ, बहुत ही बढ़िया था jahaj का नज़ारा। और नज़दीक पहुंचते ही jahaj को देख के इतना मज़ा आया और इतना बड़ा jahaj मैंने फर्स्ट टाइम देखा, क्योंकि मैं मेनलैंड गया हूँ बहुत बार, लेकिन जब कभी भी गया तो फ़्लाइट में गया, तो इतना बड़ा jahaj मैंने पहले कभी भी नहीं देखा। तो कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को भी दिखाने के लिए। चलिए अंदर का नज़ारा दिखते हैं। ये देखिए अंदर में एसी लगा हुआ है। आप कहीं में भी जाओ हर एक जगह में आपको ठंडा ही ठंडा महसूस होगा। और मैं वो भैया जो है, भैया ने एक लड़का को मेरा हम लोग का साथ भेजा है सारा jahaj को घुमा के दिखाने के लिए। सही में देख के इतना मज़ा आया। ये देखिए, ये जो रूम दिखा रहा है आपको, ये लग्जरी रूम है, आपको फर्स्ट क्लास रूम है। इसमें देखिए आप सेपरेट जो है चेंजिंग रूम भी दिया हुआ है। आपको इस रूम का अंदर हर एक तरह का सुविधा आपको मिल जाएगा। चलिए आगे आगे और भी दूसरा रूम भी दिखाते हैं ये भैया, हम लोग भी देखते हैं। चलिए, और अब हम भी कोशिश कर रहे हैं आपको jahaj का अंदर का हर एक जगह का पॉइंट को आपको अच्छा से दिखाने के लिए। तो आप लोग देखिए और मज़ा लीजिए। कभी भी आपको पोर्ट ब्लेयर जाना है या पोर्ट ब्लेयर से आना है, शेड्यूल का हिसाब से अगर इस Sindhu Jahaj रहता है तो आप लोग कोशिश करिए कि इस jahaj में आने जाने के लिए।
सच में आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। ये देखिए, ये जो रूम है, ये है डिलक्स रूम। आपको ये रूम का नज़ारा देखिए, कितना बढ़िया नज़ारा है, कितना बढ़िया बेड है, एकदम क्लीन है, साफ़ सुथरा है। आप लोग देख के समझ सकते हैं कि ये बोट का फीचर्स जो है कितना बढ़िया है और इसका मेंटेनेंस कितना बढ़िया है। आपको इसमें अलग से चेयर, आपको इसमें अलग से बेड, ठीक है, आपको हर एक तरह का सुविधा इसमें दिया हुआ है। चलिए आगे आगे दूसरा रूम का और बढ़ते हैं, देखते हैं और क्या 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 है इसमें। तो अभी भैया ने नीचे की ओर लेके जा रहा है, देखते हैं नीचे क्या है। बने रहिए हमारा साथ, और भी अच्छा अच्छा जानकारी आपको देने का कोशिश कर रहा हूँ मैंने। अच्छा, ये देखिए, ये है यहाँ पे आपका तीन तीन बड़ा एलईडी टीवी लगा हुआ है और बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में आपका सीटिंग यहाँ में चेयर है। आप लोग अच्छा और लग्जरी चेयर है, आप लोग देख सकते हैं। तो आप लोगों को कभी भी मौका मिले तो ज़रूर इस जहाज़ में सफ़र कीजिए। मैं तो दावे के साथ कह सकता हूँ, आपको दूसरा जहाज़ में चढ़ने से जैसा मज़ा आता है उससे भी बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा आपको ये जहाज़ में चढ़ने से। चलिए देखते हैं आगे आगे। ये है कैबिन बेड, डबल बेड है आपका, नीचे एक ऊपर एक। और एक कैबिन में ना एक नया एक अच्छा फीचर्स ये जहाज़ में देखा है मैंने। ये जहाज़ में जो है सेपरेट आपका कैबिन के लिए लॉकर दिया हुआ है। आपका कोई भी कीमती सामान हो आप लॉक करके कभी भी कहीं में भी जा सकते हैं। तो ये चीज़ बहुत ही बढ़िया दिया है इसमें। चलिए आगे की ओर देखते हैं, बने रहिए हमारे साथ। तो गाइज़, मेरा ये नया इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट शेयर करिए। अगर मेरे चैनल में अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हर दिन दिए गए हर एक नया नया वीडियो आप तक पहुंचते रहे। तो चलिए गाइज़, आगे और क्या क्या है देखते हैं। अच्छा, ये है एक बच्चा लोग के लिए टॉयलेट बाथरूम जो है, टॉयलेट फॉर किड्स। छोटा बच्चा का भी ध्यान में रखते हुए इन लोग अलग से स्पेशली बच्चा लोग का टॉयलेट बना बनाया है। तो चलिए आगे आगे और क्या है देखते हैं। तो ये है कैंटीन। आपको ये जहाज़ में सफ़र करते हुए कभी भी भूख लगे तो आप लोग एक कैंटीन से कुछ भी लेके आप लोग यहाँ में बैठ के खा सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं ये जहाज़ का तीन स्टेप जो है उन लोग यहाँ में बैठ के लंच कर रहे हैं। और आपको भी ये जगह बहुत अच्छा लगेगा, बहुत ही साफ़ सुथरा ये जगह है। आप लोगों को कभी मौका मिले तो ज़रूर ये जहाज़ में चढ़िए और मज़ा लीजिए।